आज की वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूँ, ये है mini aata chakki और इसका जो मोटर है बिल्कुल सही है, मोटर में कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर मोटर दब रहा है। दबने का जो कारण है वो है पार्ट। यहाँ पर आपको दो पार्ट दिखाई दे रहे हैं, ये बिल्कुल नए पार्ट है क्योंकि इसके जो पुराने पार्ट है वो ख़राब हो गए, तो हम इसमें नया पार्ट चेंज कर रहे हैं। अगर पुराने वाले पार्ट ख़राब हो जाए तो भी मोटर दबना शुरू हो जाती है। तो हम नए वाले पार्ट कैसे चेंज करेंगे वो आपको मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये पुराना पार्ट है, ये देखिए ये नीचे का पार्ट है जो मोटर में शाफ्ट में कनेक्ट होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो एल्युमिनियम का कवर है, तो इसे हटाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, गर्म करना पड़ेगा। तो हमको गर्म इतना ही करना है ताकि ये पार्ट हट जाए, इसमें जो एरोडाइट लगी हुई है वो हट जाए और ये पार्ट फ्री हो जाए। तो ये हमको ध्यान रखना है कि ज़्यादा गर्म हमको नहीं करना है। अगर हम ज़्यादा गर्म करेंगे तो ये कवर एल्युमिनियम का है, ये पिघल जाएगा, तो ये हमको थोड़ा ध्यान रखना है। तो ये धीरे-धीरे गर्म होना शुरू हो चुका है। घुमा घुमा के हम इसे गर्म कर लेते हैं ताकि इसमें जो लगी एरोडाइट है वो पिघल जाए और ये पार्ट है वो छूट जाए। तो ये करीब करीब गर्म हो चुका है और अब हम इसे निकाल लेते हैं। ये नीचे का पार्ट है, ऊपर का भी हम गर्म करेंगे। तो ऊपर का पार्ट हमने गर्म करके इस तरह से पार्ट को हटा रहे हैं। तो ऊपर वाला पार्ट करीब करीब हट चुका है। ये देखिए गर्म होने के बाद ही एरोडाइट है वो छोड़ता है। तो ऐसे हम अगर नहीं गर्म करेंगे तो ये जो पार्ट का जो कवर है वो बैंड हो जाएगा। तो ये हमको ध्यान रखना है कि गर्म करके ही हमको हटाना चाहिए। तो ये देखिए फ्री हो चुका है, ये लास्ट रहा है, तो ये पार्ट हट चुका है। ये देख लीजिए ये हट गया है। और इसमें जो पार्ट है वो देखिए एरोडाइट लगी हुई थी यहाँ पर, ये देखिए यहाँ पर एरोडाइट से इसे चिपकाया गया था। तो अब हम क्या करेंगे, नीचे वाला जो पार्ट है ये कवर है, नीचे वाले पार्ट का कवर है, तो इसे साफ़ कर लेते हैं और फिर ये नया पार्ट इसमें फिटिंग करते हैं। तो एक बार देख लेते हैं। तो थोड़ा सा टाइट है ये, थोड़ा गर्म भी है, थोड़ा ठंडा कर लेते हैं पानी में डालकर और हल्का सा इसके ग्राइंडर लगा देते हैं ताकि ये इसमें आसानी से बैठ जाए। और अब हम बैठा के देखते हैं तो ये बैठ जाएगा। और ऊपर वाले पार्ट को भी हम इसी तरीके से बैठाएंगे। इसे घुमाकर हमको देख लेना है कि कहीं ऊपर तो नहीं है। इसे फिटिंग करना, सही फिटिंग करना ज़रूरी है। तो ये बिल्कुल सही बैठ रहा है। तो अब हम क्या करते हैं, हम इसे चिपकाते हैं। तो हमें एरोडाइट को मिला लेना है।
एरोडाइट को एक बार अच्छे से मिला लेना है, उसके बाद में इसे चिपका देना है। तो हमने एरोडाइट को मिला लिया है। एरोडाइट को मिलाने के बाद पार्ट पे इस तरह से लगा देना है। तो हम इस पर इस तरह से लगाएंगे। इस तरह से लगाने के बाद साइड में भी हमको लगाना चाहिए ताकि अच्छे से एरोडाइट पकड़ कर ले। इस साइड साइड से भी हमको इस तरह से लगा देना है और इस तरह से एक बार घुमा के हमें बैठा देना है ताकि कोई बड़ा कण हो वो साइड में हो जाए और ये पूरा बैठ जाए। तो देखिए करीब करीब अच्छे से बैठ चुका है, ये ऊपर का बैठ चुका है। अब नीचे वाले में भी हम उसी तरीके से लगाएंगे जो ऊपर वाले में लगाए थे, उसी तरीके से नीचे वाले पार्ट के अंदर भी हमको लगा लेना है। तो इसी तरीके से ये लग जाएगा। ये नीचे वाला पार्ट है, वो ऊपर वाला पार्ट था। तो ये देखिए अच्छे से पार्ट है वो बैठ गया है। इसे बैठाने के बाद थोड़ी देर इस पर कुछ वज़न रख देना है। वज़न रखने से क्या होगा कि ये अच्छा चिपक जाएगा। तो दोनों पार्ट को हम इस तरह से रखेंगे। इस तरह से रखने के बाद इस पर हम दबाव बनाकर रखेंगे ताकि ये अच्छे से चिपक जाए। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।